नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्ट्योलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों स हुजरतीव मौत नहीं मरते हैं इनको हमेशा इंसान ही कतल करता है नफ्रस से नर अंदाजी से तो कभी गलत फैमली से समंधों को जोरना एक कला है लेकिन रिष्टों को निभाना एक सामना है जिन्दगी में हम कितने भी सही और कितने गलत हैं यह सिर्फ दो ही सक्ष्यानते हैं एक तो इस्वर और एक अपनी अंतरात्मा और कितना अजीव है न ये दोनों दिखाई नहीं देते करो दिल से सजदा तो इवादत पनेगी माबाग की सिवा आमानत बनेगी खुलेगा जब तुम्हारे गुनाहों का खाता तो माबाग की सिवा जमानत बनेगी इंसान घर बदलता है लिवास बदलता है रिष्टे बदलता है दोस्त बदलता है फिर भी परसान क्यों रहता है क्योंकि वह खुद को नहीं बदलता मिजा गालीव ने कहा है कि उम्रवर गालीव यही भोल करता रहा धोल चेहरे पर थी और आइना साफ करता रहा मीठा सहत बनाने वाली मदुमक्खी की डंक मार सकती है इसलिए होसियार रहें बहुत मीठा भुलने वाले भी सिर्फ हनी नहीं हानी भी दे सकते हैं हर किसी की नजरों में अच्छा बनने की कोशिस ना करें क्योंकि जो लोग आपको समझते हैं उनके लिए आप अच्छे हैं और जनके नजरों में आप बुरे हैं वो लोग आपको समझते ही नहीं है हर कोई चाहता है कि सब उसकी तारिफ करें पर यह इच्छा अल्टिन संस्कार वाले दिन ही पूरी होती है जीवन में दो नियमों का पालन अवस्य करें मित्र और रिस्तिदार सुखी हो तो बीना निमंत्रन के उनके पास कभी न जाए और यदि किसी परिसानी या दुख में हो तो निमंत्रन की परतिक्छा कभी न करे जिदिन तुम्हारे कारण माबाद की आँखों में आसु आती हैं याद रखना उतिन तुम्हारा किया सारा धर्म आसु में बह जया है। सत्ती ने कोई विश्वास नहीं करता। जूट में सब विश्वास करते हैं। सराब बेचने वाले को कही नहीं जाना परता। लोग खोद उसके पास चले जाती हैं। पर दूध वेचने वाले को गली-गली घूम कर वेचना परता है। इसी प्रकाल सच्चे को बार-बार प्रतिक्छा देनी परती है। प्रसंसा से पिघल्ला मत्ते, आलूचना से उबल्ला मत्ते, निस्वात भाव से कर्म करो। क्योंकि इस तरह का इस तरह पर सब धरा रह जाएगा। हमेशा इन ब्रैंड चीजों का इस्तेमाल करे। होटों के लिए सक्ते, आवाज के लिए प्रातना, आखों के लिए दया, हाथों के लिए दान, और हिर्दय के लिए प्रेम, चेहरे के लिए हसी, और बरा बनने के लिए माफी। जीवन में तीन बाते कभी भी हो सकती है, पहला पाप का उदे कब आ जाए, दूसरा गती का बंद कब हो जाए, तीसरा आयू का अंत कब हो जाए, इसलिए अपने परिनाम सदा कोमल रखनी चाहिए, हर इसी अपने वक्त पर अच्छी लगती है, बस एक चाय है जो हर वक्त मेशा के लिए बंद हो जाती है, लोगों के पास किसी की मदद के लिए समय नहीं रहता, लेकिन किसी का काम भी गार ना हो, तो बहुत समय होता है, राश्ते पर गती की सीमा है, बैंक में पैसो की सीमा है, परिच्छा में समय की सीमा है, परंतु हमारी सोच की कोई सीमा नहीं है इसलिए सदा स्रेश्ट सोचें स्रेश्ट पाएं सासे किसी का इंतिजार नहीं करती चलती है या चल देती है चिंता इतनी कीजिए कि काम हो जाए पर इतनी नहीं कि जिन्दगी तमाम हो जाए मालूम सब को है कि जिन्दगी बेहाल है लोग फिर भी पूछते हैं और लुग्तो रोकने का एक मात रुपाई की सच को स्युकार करना है की हमारा कुछ नहीं है, हमारा कुछ नहीं था और हमारा कुछ नहीं रहेगा दिन भी जाते हैं काली बनकर यादे रह जाती हैं निसानी बनकर पर रिस्ते हमेशा रहते हैं कभी ओठों की मुस्कान बनकर तो कभी आखों का पानी बनकर पतजर हुए बिना पेर पर नहीं पत्ते नहीं आते ठीक उसी तरह परिसानी और कठिनाई सह बिना इंसान की अच्छ दिन नहीं आते, मा जो भी बनाएं बिना नकरिक ये खा लिया करो, क्योंकि दुनिया में बहुत ऐसे लोग हैं जिनके पास या तो मा नहीं होती, या फिर खाने की रोटी नहीं होती, या फिर दोनों नहीं होते, इंसां की जिन्दगी में तीन चीजे बहुत उलजी होती है, दिल, दिमाग और तकडीर, दिल कुछ कहता है, फिर दिमाग उससे पाने के लिए रास्ता तलास करता है, लेकिन होता वही है जो तकबीर चाहती है, इवन में किसी को रुला कर हवन भी कराओगे, तो कोई फैदा नहीं, अगर रोते हुए किसे आदमी को भी हसा दिया, तो कमाई हुई संपती का बटवारा कोई भी कर सकता है, लेकिन हमारे कर्मों का बटवारा कोई नहीं कर सकता, हमारे द्वारा कियेगे कर्मों का फल हमें ही मिलेगा, होसलों में कैद आसमान रखें, परिंदों से उची उरान रखें, छोटी सही पर गीर से अर्टर एक अपनी अलग पहचान रखे, अगर बच्चों से कुछ उमीदे हैं, तो पहले वुजुर्गों का मान रखे, सत्य इंसान समझ ले सिफवे, जरूरी नहीं, तो गीता कुरान रखे, जिस तालूप की उम्र बरहानी हो, एक फासला उसके दर्मियान रखे, तीन चीजें इंसान की अपन नहीं आती, समय, सब्द और अफसर, तीन चीजें इंसान कभी नहीं खो सकता, सांती, आसा और इमानदारी, तीन चीजें जो सबसे मुल्ले है, प्यार, आत्मिस्वास और सच्चा मित्र, दोर लंबी हो, तो इसका मतलब ये नहीं, कि पतंग बहुत उपर जाएगी, उराने का तरीका आना चाहिए, दोलत ज्यादा तर मतलब सफल जीवन नहीं, जीने का सही का आना चाहिए, एक मर्द आता है दुनिया में औरत के जरिये, उसको पालती पोस्ती औरत ही है, उसको प्यार भी औरत ही होता है, वह साधी भी औरत से ही करता है, पहरानी है, फिर भी मर्द औरत की इज़्जत नहीं करता आलोचना में छीपा हुआ सकते है और प्रसंता में छीपा जूट यदि मनुस्य समझ जाए तो आधी समस्याओं का समाधान अपने आफ हो जाए दोस्तो यदि आपको यह वीडियो चलागी हो तो वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स में ओम नमस्ति वाह लिखे और हमारे चान को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तो